नमस्ते जी, वैदिक राष्ट्र में आपका स्वागत है। आज का हमारा विषय है गोरक्षा आंदोलन को सफल करने के लिए हमें अपनी शक्ति बढ़ानी होगी। डॉक्टर रघुवीर वेदालंकार। आज के इस लेख के लेखक हैं वैदिक विद्वान मनमोहन कुमार आर्य देहरादून से। आज से चार वर्ष पूर्व 2 जून 2017 को गुरुकुल पौंधा देहरादून में वार्षिक उत्सव के अवसर पर आयोजित गोरक्षा सम्मेलन में इसके अध्यक्ष डॉक्टर रघुवीर वेदालंकार का संबोधन यहाँ प्रेषित है। साथ में आर्य विदुषी डॉक्टर सूर्या देवी चतुर्वेदी जी ने भी संबोधित किया था। उनका उपयोगी और सारगर्भित ज्ञानवर्धक संबोधन भी साथ में प्रस्तुत है। हम आशा करते हैं कि इसको सभी दर्शक जो हैं सामग्री को इसको पसंद करेंगे। आर्ष गुरुकुल पौंधा देहरादून में 2 जून 2017 को आयोजित गोरक्षा सम्मेलन के अध्यक्ष डॉक्टर रघुवीर वेदालंकार ने अपने व्याख्यान में कहा कि तीन बातें हैं जिनके होने से गोरक्षा आंदोलन सफल हो सकता है। प्रथम, कि राज्य शक्ति गोरक्षा के पक्ष में हो। दूसरी, गोरक्षा विषयक कठोर कानून बनाए जाएं। दूसरी बात जनशक्ति जन समर्थन की है। जन समर्थन जहां होगा सरकार सामने झुकेगी। तीसरी बात है गोरक्षा को व्यवहारिक रूप से अपनाने की। आचार्य रघुवीर जी ने कहा कि गोमांस का निर्यात बढ़ रहा है, इसमें कमी आनी चाहिए। विद्वान वक्ता ने कहा कि आर्य समाजी गोरक्षा आंदोलन करते हैं तो सनातनी भाई हमारा साथ देते हैं। आचार्य जी ने एक पूर्व न्यायाधीश के बयान की चर्चा की जिसने कहा था कि गोमांस वह खाता है और वह गोमांस को खाना अच्छा मानते हैं। उन्होंने कहा कि ऐसी स्थिति में गोरक्षा कैसे हो सकती है। आचार्य जी ने कहा कि हमें जनशक्ति को जागृत करना और उसे बढ़ाना चाहिए। लेखन द्वारा, मौखिक प्रचार के द्वारा गोरक्षा गोहत्या बंदी का प्रचार करना चाहिए। आचार्य जी ने कहा कि हम गोरक्षा सम्मेलन करते हैं और गोरक्षा आंदोलन की यहाँ तीसरी नहीं होती। उन्होंने कहा कि गोरक्षा पालक और गोपालक और गोभक्षकों को गोहत्या विषयक हमें जानकारियों के बारे में अवगत कराना चाहिए, साहित्य को बढ़ाना चाहिए। आचार्य जी ने अपना अनुभव सुनाते हुए कहा कि हमारे गांव के अधिकांश हिंदू लोग कसाईयों को अपनी बूढ़ी गाय और बछड़े बेच दिया करते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे अंदर यह मिथ्या धारणा आ गई है कि भैंस का दूध अधिक शक्ति देता है। डॉक्टर रघुवीर वेदालंकार जी ने गाय को राष्ट्रीय पशु के रूप में मान्यता देने और राष्ट्रीय पशु के रूप में प्रस्तुत करने की बात कही। आचार्य डॉक्टर रघुवीर वेदालंकार ने कहा कि गाय से होने वाले आर्थिक लाभों की चर्चा करनी चाहिए और उसके लाभों को, महत्व को लोगों को बताना चाहिए। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार के सामने वेद का महत्व वह नहीं है जो कुरान का है। आचार्य जी ने शाहबानो केस में की चर्चा की और कहा कि प्रधानमंत्री राजीव गांधी ने संविधान का संशोधन करके न्यायालय का फैसला ही बदल दिया था। आचार्य जी ने कहा सरकार द्वारा वेद की अप्रतिष्ठा के उदाहरण भी दिए। उन्होंने कहा कि देश में चारों ओर गोरक्षा के विरोध में शक्तियां खड़ी हैं। गोरक्षा आंदोलन को सफल करने के लिए हमें अपनी शक्ति बढ़ानी होगी। आचार्य जी ने दिल्ली विश्वविद्यालय के प्रोफेसर श्री बी डी झा के लेख बीफ ईटिंग इन वेदास की चर्चा की। उन्होंने कहा कि वह उनके पास गए और उनसे प्रमाण मांगा। उन्होंने बताया कि यह सायण को प्रमाण मानते हैं वो। आचार्य जी ने कहा कि हमें वेद के लिए बहुत कुछ करना है। उन्होंने कहा कि आर्य समाज अपने घरों तक ही सीमित हो गया है, शास्त्रार्थ की परंपरा समाप्त हो गई है। उन्होंने कहा कि बिना शास्त्रार्थ के किसी से सत्य की बात नहीं मनवाई जा सकती।
आचार्य रघुवीर वेदालंकार जी ने दुख के साथ कहा कि यह देश का दुर्भाग्य है कि देश मांसाहारी हो रहा है। उन्होंने गोमांसाहारियों को गोमांस खाना बंद करने के लिए समझाने को कहा। उन्होंने कहा कि गाय का घी खाएं, वह कभी नुकसान नहीं करता। आचार्य जी ने आर्य समाज को गाय से होने वाले आर्थिक लाभों पर प्रचार करने की सलाह दी। गाय से जुड़े सभी तथ्यों को हमें प्रचारित करना चाहिए। आचार्य जी ने गोरक्षा को राष्ट्रीय मुद्दा बनाने की सलाह दी। आचार्य जी ने गोमांस भक्षकों को शास्त्रार्थ की चुनौती देने की भी सलाह दी। उन्होंने कहा कि अकबर को गोहत्या बंद करने संबंधित जन भावना और जनशक्ति के सामने झुकना पड़ा था। हमें देश में गोहत्या के पक्ष में जनशक्ति को बनाना और बढ़ाना होगा। हमें जनशक्ति को बनाकर राज्य शक्ति को झुकाना होगा। आचार्य जी ने कहा कि प्रसिद्ध आयुर्वेद के जाता स्वामी ओमानंद जी के अनुसार सौ वर्ष पुराने गोघृत को सूंघने से मृगी का रोग ठीक हो जाता है। आचार्य जी ने कहा कि देशी गाय ही असली गाय है, मिक्स गाय गाय नहीं है। अपने वक्तव्य को विराम देते हुए उन्होंने श्रोताओं को गोरक्षा और गोपालन करने का आह्वान किया। वेद विदुषी डॉक्टर सूर्या देवी जी ने भी गोरक्षा सम्मेलन को संबोधित किया। उन्होंने कहा कि हमें गोपालन की आवश्यकता पर विचार करना चाहिए। गो पृथ्वी, पशु, सूर्य उसकी रश्मियों को कहते हैं। जो चरती है वह गौ है। जो गो को ढूंढने के लिए जाते हैं उनके लिए गवेषणा शब्द का प्रयोग किया गया है। उन्होंने कहा कि वेद को भी गौ कहते हैं। आचार्य जी ने गो से होने वाले लाभों के संबंधित एक वेद मंत्र का पाठ भी किया और उसका अर्थ बताया। उन्होंने कहा कि पहले सभी घरों में गौशालाएं होती थी, अब घरों में घरों में गौशालाएं रखना लोगों ने छोड़ दिया है। वेद विदुषी डॉक्टर सूर्या देवी चतुर्वेदी जी ने कहा कि यदि हम गोपालन नहीं करेंगे तो गोरक्षा नहीं होगी। यज्ञ अग्निहोत्र करने के लिए गोघृत चाहिए। यदि हम चाहते हैं कि हमारा अग्निहोत्र कभी बंद ना हो तो हमें गोरक्षा करनी ही होगी। आचार्य जी ने स्वास्थ्य विषय के रहस्य की बात बताते हुए कहा कि गोमांस खाने वाली माता से उत्पन्न बच्चे के शरीर के अंग तिरछे हो जाते हैं। गोदुग्ध और इससे बने पदार्थों के सेवन से मनुष्य को अनेकानेक लाभ होते हैं, हानि कोई नहीं होती। आचार्य जी ने गोघृत पीने, उसके शरीर पर लगाने, घावों में भी लगाने से होने वाले लाभों को बताया। उन्होंने गो मात्रा न विद्यते का उल्लेख कर कहा कि गो से होने वाले लाभों की गणना नहीं की जा सकती। आचार्य सूर्य देवी जी ने कहा कि गोदुग्ध पीने से अन्न कम खाया जाता है। गोदुग्ध पीने से मनुष्य में मल भी कम बनता है, वह कम दुर्गंध युक्त होता है। गोदुग्ध पीने से मल कम बनने से प्रदूषण कम होता है, रोग नहीं होते। इसके साथ ही डॉक्टर सूर्या देवी जी का व्याख्यान समाप्त हो गया। गुरुकुल के पूर्व ब्रह्मचारी आचार्य डॉक्टर रविंद्र कुमार आर्य ने गोरक्षा सम्मेलन का कुशल संचालन किया। सायंकालीन संध्या और शांति पाठ के साथ गोरक्षा सम्मेलन का सत्र समाप्त हुआ। ओम। अन्य इस तरह के वैदिक लेखों के लिए वैदिक राष्ट्र यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन की घंटी को दबा दें और अपने कीमती सुझाव कमेंट अवश्य करें। धन्यवाद।